Hello students, my name is Nikhil Saini and welcome to our YouTube channel Delhi Institute For Civil Services. अब आज के इस Video lecture से हम शुरुआत करने वाले हैं एक नई सीरीज की जो होने वाली है सोशो रिलीजियस रिफॉर्मर्स के ऊपर, जिसके अंदर हम जानेंगे कि जिस तरीके की सोसाइटी में आज हम रह रहे हैं उसे बनाने के लिए किन किन रिफॉर्मर्स ने अपना योगदान दिया। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे Raja Ram Mohan Roy के साथ और उनके बारे में एक डिस्कशन करेंगे, उनके बारे में सारी चीजें जानेंगे, उनके क्या व्यूज थे सोसाइटी के बारे में, उन्हें समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि Raja Ram Mohan Roy के क्या व्यूज थे मोनोथीज्म पे, आइडल वर्शिप पे और रैशनलिज्म पे। इन सारी चीजों को हम एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले ही वॉज अ मोनोथीस्ट। अब मोनोथीस्ट कौन होता है और मोनोथीज्म क्या होता है? सो मोनोथीज्म वो फिलोसॉफी है जो सिर्फ एक गॉड के अंदर बिलीव करती है, सिंगल गॉड के अंदर बिलीव करती है, और ये भी एक मोनोथीस्ट थे। इनका मानना था कि भगवान एक ही है और उन्हीं भगवान की पूजा होनी चाहिए। इसी के लिए उन्होंने ट्रांसलेट किया वेदास को और उसी के साथ साथ पांच जो उपनिषद हैं उन्हें भी बंगाली के अंदर इन्होंने ट्रांसलेट किया। अब बंगाली के अंदर ट्रांसलेट करना इंपॉर्टेंट इसलिए हो गया था क्योंकि जितने भी रीजनल लोग हैं, लोकल लोग हैं, वो कौन सी लैंग्वेज जानते थे? बंगाली लैंग्वेज जानते थे। और अब आप ये सोच रहे होंगे अगर वो मोनोथीस्ट थे तो उन्होंने हिंदुइज्म से रिलेटेड ये स्क्रिप्चर्स जो हैं उन्हें क्यों ट्रांसलेट किया बंगाली के अंदर, तो उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा। सबसे पहले उन्होंने ये इसलिए किया ताकि वो साइट कर सके, वो एग्जाम्पल दे सकें कि देखिए वेदास के अंदर भी ये दिया गया है और उपनिषद के अंदर भी ये दिया गया है कि भगवान सिर्फ एक ही थे। और दूसरी चीज, वो अपना कोई एक नया रिलीजन नहीं बनाना चाहते थे, वो हिंदुइज्म को प्योरीफाई करना चाहते थे, हिंदुइज्म को प्योर फॉर्म के अंदर लाना चाहते थे और उसके साथ जो अदर रिलीजन की कुछ अच्छी अच्छी बातें हैं उन्हें भी इंक्लूड करना चाहते थे। अब बात आती है आइडल वर्शिप की, तो वो आइडल वर्शिप के एकदम अगेंस्ट थे। उनका मानना था कि आइडल वर्शिप नहीं होनी चाहिए, कास्ट रिजिडिटीज नहीं होनी चाहिए, कास्ट की जो बाउंडेशन है वो नहीं होनी चाहिए, और जो मीनिंगलेस रिचुअल्स हैं, रिचुअल्स जो बहुत बड़े बड़े फॉलो किए जाते हैं, दस दस दिन के यज्ञ होते हैं और अलग अलग चीजें, इन सारी चीजों को यहाँ पे जो है नहीं किया जाना चाहिए, इन्हें फॉलो नहीं किया जाना चाहिए। ये सारी चीजों से क्या होता है, सोशल इविल्स बढ़ता है, ये सारी उन्होंने बात बताई। अब बात करते हैं रैशनलिज्म की, क्या होता है, रैशनलिस्ट कौन होता है उसे जान लेते हैं। तो rationalism simply means logic based. क्या आपके लॉजिक को वो चीज भारी है, मुझे ये करना चाहिए, तो पहला आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आना चाहिए कि इसके पीछे लॉजिक क्या है। अगर आप वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो आप एक रैशनलिस्ट हैं। तो उनका मानना यही था कि रैशनल होना चाहिए इंसान को। पहली चीज तो उन्होंने बताया कि किसी भी तरह से स्क्रिप्चर्स के अंदर कोई भी ऐसी चीजें नहीं बताई गई हैं, सती सिस्टम नहीं बताया गया है, आप ये स्क्रिप्चर्स खुद उठा के देख लीजिए। दूसरी बात उन्होंने सामने रखी कि किसी भी तरीके से अगर आपको वहां से ये मीनिंग आ रहा है, अगर आप ये चीज वहां से इंटरप्रेट कर रहे हैं कि ये दिया गया है, ये सोशल इविल वहां पे दिया गया है, तो रैशनलिस्ट होके उससे बाहर निकलना है, आपको मॉडर्न साइंटिफिक अप्रोच फॉलो करनी है। अब एक चीज मैं आपके सामने रखना चाहूंगा, ये समय देखिए कौन सा है, 1772 में उनका बर्थ हुआ था और 1833 में उनकी डेथ हुई थी। उस समय पे हमारा पूरा भारत एकदम अंधियारे में था, इसीलिए इन्हें कहा जाता है फादर ऑफ रेनेसां। इन्होंने एक तरीके से हम बोल सकते हैं हमें एक मीनिंग दिया, और आज जिस सोसाइटी में हम रह रहे हैं, जितनी प्रोग्रेसिव सोसाइटी में हम रह रहे हैं, उसका बहुत बड़ा योगदान Raja Ram Mohan Roy को जाता है कि किस तरीके से उन्होंने अपने एफर्ट से आज जो हम सोसाइटी रह रहे हैं वो बनाई है। अब आगे चलते हैं और जानते हैं एंटी सती कैंपेन के बारे में। जब तक कि हम एंटी सती कैंपेन नहीं पढ़ रहे थे Raja Ram Mohan Roy के साथ, तब तक ये कंप्लीट नहीं होने वाला। दूसरी चीज, मेरा तो ये मानना है कि जब भी मैं Raja Ram Mohan Roy पढ़ाने के लिए स्टेज पे आता हूं तो मुझे थोड़ा सा डर लगता है। उस डर का रीजन ये है कि इस इंसान ने, इस महापुरुष ने इतने काम किए हैं कि कोई ना कोई ऐसा काम रह ही जाता है जो घर जाने के बाद मुझे आता है कि यार इसे भी इंक्लूड किया जा सकता था। तो इस तरीके से इन्होंने काम किया है। बहरहाल हम बात कर लेते हैं एंटी सती कैंपेन के बारे में। तो ये स्टोरी शुरू होती है जब इनके भाभी जी सती हुए और उस समय पे इनकी आयु काफी कम थी, वहां पे ये कुछ कर नहीं पाए और वो देखते रहे। अब उस चीज के ऊपर मुझे जॉन ओलिया की दो लाइनें याद आती हैं, वो बातें खा गई मुझको जो बातें पी गया था मैं। उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, वो बातें इन्हें अंदर ही अंदर खा रही थी, पर तब तो इनकी आयु बहुत छोटी थी, कुछ कर नहीं पाए। जैसे जैसे इनकी आयु बढ़ी फिर इन्होंने कैंपेन शुरू किया 1818 के अंदर, और वहां पे भी उन्होंने सिमिलर अप्रोच अपनाई। जो सेक्रेड टेक्स्ट थे उन्हें यूज किया कि देखिए स्क्रिप्चर्स में ऐसा कहीं भी नहीं दिया गया है कि वुमन को सती होना चाहिए। क्रिमेशन ग्राउंड्स को विजिट करते रहते थे वो। उन्होंने एक कमेटी बना ली थी, एक विजिलेंस ग्रुप बना लिया था, तो इस चीज का ध्यान देते थे कि किसी भी तरीके से कहीं पे कोई सती ना हो जाए। गवर्नमेंट्स को पिटीशन लिखी उन्होंने, और गवर्नमेंट उस समय पे कौन थी? इंग्लिश गवर्नमेंट, ब्रिटेन से जो रूल कर रहे थे वही, उनको पिटीशन लिखी। और इसी चीज से होते हुए क्या हुआ, 1829 के अंदर सती को बैन कर दिया गया by the combined efforts of Raja Ram Mohan Roy and William Bentinck. ये रेगुलेशन बाहर आया और सती जो है वो क्राइम घोषित कर दिया गया। अब आगे चलते हैं और जानते हैं कि किस तरीके से उनके व्यूज थे फेमिनिज्म के ऊपर। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से उन्होंने ये चीज क्लेरिफाई करी कि किस तरीके से वुमन है वो सब्जुकेटेड है हमारी सोसाइटी में। तो जनरल सब्जुगेशन में सारी चीज आ गई, जो भी वो प्रॉब्लम फेस कर रही है वो ना करे, इस चीज के ऊपर उन्होंने अपनी बात रखी। दूसरा, उन्होंने अटैक किया पॉलीगैमी के ऊपर। उन्होंने कहा कि पॉलीगैमी नहीं होना चाहिए, ये चीज जो है ये प्रॉब्लम क्रिएट करती है। पॉलीगैमी क्या है? जब एक पुरुष एक से अधिक महिलाओं के साथ विवाह कर ले उसे हम पॉलीगैमी कहते हैं। वो चीज नहीं होनी चाहिए और वो एक रीजन बन रहा है किसके लिए? वुमन की सब्जुगेशन के लिए। आगे उन्होंने बात करी right of inheritance and property for woman. उन्होंने कहा कि इन्हें भी अधिकार मिलना चाहिए जायदाद के अंदर, प्रॉपर्टी के अंदर, और इस तरीके से हम कह सकते हैं कि वो एक प्रॉपर फेमिनिस्ट थे। अब आगे चलते हैं और जानते हैं उनके एजुकेशन पे व्यूज क्या थे। तो सबसे पहले उन्होंने सपोर्ट किया David Hare's effort to establish the Hindu college in 1870। उन एफर्ट्स को इन्होंने सपोर्ट किया, कॉलेज स्टैब्लिश हुई। समय देखिए कौन सा है, 1870 का समय। और इसी के साथ साथ मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगा, एक और एक स्टोरी इसके साथ मैं आपको जोड़ना चाहूंगा कि पहली चीज तो ये कि उनकी माता खुद उनके खिलाफ हो गई थी।
अब इंसान जो है अपनी जय और पराजय दोनों के अंदर अपनी मां को खोजता है। जब आपकी मां ही आपके विपक्ष में आके खड़ी हो जाए तो किस तरीके से आप आगे जाएंगे। बट उस सोसाइटी में जब उनका अपना कोई साथ में नहीं था, फिर भी वो सच्चाई के लिए आगे बढ़े, वो हमें प्रोग्रेस करने के लिए आगे बढ़े। और जो आज सोसाइटी में बार बार बोलता हूं, जो आज सोसाइटी हम देख पा रहे हैं उसमें बहुत बड़ा योगदान रहा इनका। उसके अलावा एक चीज और आपको याद होगी कि Raja Ram Mohan Roy को जो टाइटल है राजा, वो किसने दिया? अकबर टू ने दिया। ये चीज आपको मालूम है। और उसी के साथ साथ एक चीज और आपने सुनी होगी कि Raja Ram Mohan Roy की डेथ जो है वो यूनाइटेड किंगडम के अंदर हुई, ब्रिस्टल के अंदर। अब एक ये स्टोरी है, ऐसा बताया जाता है कि Raja Ram Mohan Roy जो है वो पेंशन बढ़वाने के लिए गए थे, मुगल एम्परर की पेंशन बढ़ जाए इसलिए वो जो है यूनाइटेड किंगडम गए थे। आप खुद जरा दिमाग लगाइए अपना, थोड़ा सा सोचिए, Raja Ram Mohan Roy इतना बड़ा व्यक्ति और उसका व्यक्तित्व उससे भी बड़ा, क्या वो इंसान किसी की पेंशन बढ़वाने के लिए जाएगा? सिर्फ पेंशन बढ़वाने के लिए दूसरे कंट्री में जाएगा? जी नहीं, ऐसा नहीं है। जब 1829 के अंदर हमने यहाँ पे पढ़ा, जब 1829 के अंदर सती को बैन कर दिया गया तो वहां पे बहुत ज्यादा अपोजिशन आया कंजर्वेटिव फैक्शन की तरफ से, और बहुत ज्यादा प्रेशराइज किया जा रहा था यूनाइटेड किंगडम की गवर्नमेंट को कि आप इसे वापस ले लीजिए। ब्रिटेन को प्रेशराइज किया जा रहा था कि इसे रोल बैक कर लीजिए कंजर्वेटिव फैक्शन के द्वारा। तब ये इसलिए वहां गए थे ताकि उस अपोजिशन को जो है ये कॉन्ट्राडिक्ट कर पाए, वहां पे उस अपोजिशन को जो है दबा पाए और वहां पे गवर्नमेंट को बता सकें कि किस तरीके से ये इंपॉर्टेंट है। तो ये चीजें को सोचिएगा आप, ऐसे ही थोड़ी किसी की पेंशन बढ़वाने वो चले जाएंगे। चलिए आगे की तरफ चलते हैं। और उन्होंने वेदांता कॉलेज स्टैब्लिश करी 1825 के अंदर। उसके बाद उन्होंने बंगाली लैंग्वेज जो है उसे भी काफी ज्यादा बढ़िया किया। किस तरीके से उन्होंने बंगाली ग्रामर पे अपनी एक बुक लिखी। अब कोई भी लैंग्वेज जो है वो ग्रो तब करती है जब उसकी ग्रामर प्रॉपर हो, जब आप उस पर काम करें। तो इन्होंने हर एक चीज पे काम किया है। मैं चाहे कितना भी बोल लूं, मैं चाहे दो घंटे बोल लूं, तीन घंटे बोल लूं, बट ये इंसान ही ऐसे थे कि कोई ना कोई बात छूट ही जाएगी और ऐसा लगेगा कि कुछ तो बाकी रह गया। तो चलिए आगे चलते हैं और जानते हैं कि एज अ पॉलिटिकल एक्टिविस्ट उन्होंने क्या-क्या रोल निभाए और उनकी क्या-क्या डिमांड थी। सबसे पहले उन्होंने बात की कि fixation of maximum rent, rent को आप फिक्स कर दीजिए, जितना भी मैक्सिमम हो आप बता दीजिए, उससे ज्यादा नहीं जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट। जो जमींदारी प्रैक्टिस थी, करप्ट प्रैक्टिस थी, उनके खिलाफ भी इन्होंने अपना अपोजिशन दिखाया कि ये चीजें नहीं होनी चाहिए। Next, abolition of taxes on tax free land. अब ऑलरेडी टैक्स फ्री है तो किस तरीके से वहां पे जो है यहाँ पे ये टैक्सेस लगाए जा रहे हैं, उसके ऊपर उन्होंने अपनी डिमांड रखी। Reduction of export duties on Indian goods. Indian goods बाहर जा रहे हैं, आपने एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी। अब जब आप एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ा रहे हैं तो ऑब्वियसली एक्सपोर्ट कम हो जाएगा, नुकसान किसका होगा? हमारा होगा, हमारी कंट्री का होगा। तो आप ये भी चीज देखिए कि Raja Ram Mohan Roy सिर्फ सोसाइटी के बारे में नहीं, उसके साथ साथ उनके व्यूज कितने प्रोफाउंड है इकोनॉमिक्स के ऊपर, उसी के साथ साथ जितने भी रिलेटेड चीजें हैं उसके ऊपर भी उनके व्यूज कितने प्रोफाउंड है। चाहे आप पॉलिटिकल व्यूज देख लीजिए, इकोनॉमिक व्यूज देख लीजिए, सोसाइटी से रिलेटेड व्यूज देख लीजिए, हर एक चीज में आपको एक बारीकी दिखेगी, वो यहाँ पे दिखने को मिलती है हमें। रिडक्शन ऑफ एक्सपोर्ट ड्यूटीज ये हमने पढ़ लिया। Abolition of East India Company's trading right, जहां पे भी मोनोपोली होगी, कल को समझ लीजिए अगर मैं केवल अकेला इंसान बचता हूं, ऐसा कभी होगा नहीं, पर अगर ऐसा हो जाता है, मेरे पास मोनोपोली आ जाती है Modern History पढ़ाने की कि इंडिया के अंदर कौन Modern History पढ़ा सकता है, तो निखिल सर Modern History पढ़ा सकते हैं, तो वो मोनोपोली मुझे करप्ट करेगी। क्या है कि डिमांड जो है वो बहुत ज्यादा हो जाएगी और सप्लाई कम, तो उसकी वजह से क्या होगा, मैं मेरे हिसाब से डिसीजन ले पाऊंगा। ईस्ट इंडिया कंपनी के पास ट्रेडिंग राइट थे, सोल ट्रेडिंग राइट थे, तो वो क्या करते थे, अपने हिसाब से एक्सप्लॉइट करते थे इंडियन ट्रेडर्स को, इसलिए उन्होंने अबॉलिशन की बात करी। Next, Indianisation of superior services. India में रह रहे हैं, इंडियंस पे राज कर रहे हैं, इंडिया की धरती पे हैं आप, बट जो सुपीरियर सर्विसेज है उसमें कोई भी इंडियन नहीं, दिक्कत तो होगी। अगर आप हम पे रूल कर रहे हैं तो हमें भी तो अपने आप पे रूल करने का मौका दीजिए, इंडियनाइज कीजिए सर्विसेज को, इंडियंस को पहला मौका मिलना चाहिए नौकरी पे। फिर उन्होंने बात करी separation of executive and judiciary. Simply इसे इस तरीके से समझिए कि अगर मैं दरोगा हूं, that is executive, और मैं ही अपने आप जजमेंट सुनाने लगूं, तो ऑब्वियसली मैं कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट कर रहा हूं ना। No one can be जज इन his own case. अब मैं अपने केस में कैसे जज बन सकता हूं, क्योंकि पकड़ा मैंने है और मैं ही उसे सजा सुना दूं। आज भी हमारे डीपीएसपी में ये इंक्लूडेड है कि हम कंप्लीट सेपरेशन चाहते हैं एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के बीच में। सिंपली जब भी एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी आपको मर्ज मिलेंगे, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर दिखेगी, और जब भी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर होगी वहां एक्सप्लॉइटेशन होगा, वहां करप्शन होगा, वहां कोई भी प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं होगी। लास्ट में उन्होंने कहा judicial equality between Indians and Europeans. अब ये तो जब वो गए तब तक हम नहीं देख पाए कंप्लीटली, बट फिर भी उन्होंने कहा कि हम क्या चाहते हैं, हम इक्वालिटी चाहते हैं। जिन लॉज के थ्रू गवर्न किया जा रहा है इंडियंस को, उन्हीं लॉज के थ्रू गवर्न किया जाए यूरोपियंस को, एक इक्वल आप जो है फुटिंग लेके आए। और उसके अलावा जो आप वर्डिक्ट पास कर रहे हैं उसके अंदर जूरी का यूज करें, एक जूरी लेके आए जो इसके ऊपर क्या है अपने डिसीजन सुनाएगी। इन सारी चीजों के बारे में उन्होंने बताया। उसी के साथ साथ वो बहुत ही बढ़िया इंटरनेशनलिस्ट भी थे। उनका मानना था कि सिर्फ इंडिया के रिलेटेड नहीं होनी चाहिए, वो एक यूनियन की बात करते थे। तो ये सारी चीजें जो है हम देख पा रहे हैं कि ये किस तरीके से हमारी सोसाइटी के लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल हुई, और आज का हम परिणाम देख पा रहे हैं। आज हम बहुत सारी चीजें तो हम आज भी फेस कर रहे हैं। विडो रीमैरिज की बात करें तो बहुत सारे सेक्शंस में आज भी सोसाइटी के सेक्शन में उसे टैबू माना जाता है।
बट तब उन्होंने बात करी थी कब, 1833 से भी पहले। तो कितना बड़ा योगदान रहा इनका। So this was all about Raja Ram Mohan Roy and I I know, I definitely know कि कुछ ना कुछ तो बाकी रह गया होगा क्योंकि ये इंसान ही ऐसे हैं, बट हमने कॉम्प्रहेंसिवली सारी चीजें कवर करने की कोशिश करी। And thank you very much for watching. Please like, share and subscribe our YouTube channel. Thank you.